Hey guys welcome back to a video so इस चैनल पे हम telecom इंडस्ट्री के ऊपर बहुत टाइम से वीडियो बना रहे हैं। एंड ओवर द टाइम मुझे अपनी वीडियोस में कमेंट देखने को मिला एंड रिसेंटली फिर से वो कमेंट मेरी वीडियो में आया। एंड मुझे लगा इट्स हाई टाइम हमें उस कमेंट को डिस्कस करना चाहिए। अब वो कमेंट क्या था? अब यहाँ पे बहुत लोग ये बोलते हैं कि India mai telecom companies यूजर को लूट रही हैं। सो हम इसी बारे में इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, क्या सच में ऐसा हो रहा है या लोगों को बस यहाँ पे गलतफहमी है। सो यहाँ पर इस चीज़ के बारे में पूरा डिस्कशन होगा इस वीडियो में। सबसे पहले तो हम Stats को देखेंगे कि वर्ल्ड में कितना इंटरनेट का प्राइस चल रहा है एंड India में हम कितना पे कर रहे हैं। फिर हम यहाँ पे देखेंगे कि जो Stats हैं वो क्या हमारे एक्चुअल प्लान से मैच कर रहे हैं, जो हम एक्चुअल में रिचार्ज करवाते हैं उनसे वो स्टैट मैच हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं। एंड फिर हम यहाँ पे देखेंगे कि अगर कंपनीज हमें लूट रही हैं तो कंपनी की Condition तो यहाँ पे अच्छी होनी चाहिए, तो हम यहाँ पे कंपनी की Condition को देखेंगे। एंड फाइनली इस वीडियो में हमारे साथ एक गेस्ट भी जुड़ेंगे जो अपना एक्सपीरियंस बताएंगे India के बाहर उनका एक्सपीरियंस कैसा है बाहरली telecom कंपनीज के साथ, वो कितने का रिचार्ज करवाते हैं वहाँ, उन्हें वहाँ पर कितना इंटरनेट देखने को मिलता है उस रिचार्ज में। एंड आप में से बहुत से लोग उन गेस्ट को पहले से ही जानते होंगे, सो बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है ये। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, अगर आपको वीडियो देखने के बाद फिर भी ये लगता है कि telecom कंपनीज हमें लूट रही हैं, सो प्लीज़ आप नीचे कमेंट सेक्शन में बताना कि यस हमें लूट रही हैं, एंड साथ में एक रीज़न भी देना। अगर रीज़न मुझे वैलिड लगा तो मैं एक और वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं आपका कमेंट डिस्कस करूंगा एंड मैं सॉरी बोलूंगा कि भाई मैंने गलत एनालिसिस किया था इस वीडियो में, सॉरी फॉर that. And जो आप बोल रहे थे वो सही है, बट कमेंट करोगे तो प्लीज़ साथ में रीज़न भी लिखना। मैं बहुत ज़्यादा क्यूरियस हूँ कि ऐसा लोग क्यों सोचते हैं। एंड आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, बहुत से लोग चैनल की वीडियोस देखते हैं बट सब्सक्राइब नहीं करते हैं, सो टाइम निकाल के प्लीज़ सब्सक्राइब बटन प्रेस कर सकते हो, इससे चैनल की बहुत ज़्यादा हेल्प होती है। It means a lot to me. Now let's start the video. So guys, इस डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले एक स्टैट के साथ। अब स्टैट में हम क्या देखेंगे कि अगर India mai telecom companies हमें लूट रही हैं, सो India में जो हम पर जीबी कॉस्ट पे कर रहे हैं वो बहुत ज़्यादा होनी चाहिए compare to the world. And जो अब हम डाटा देखेंगे वो एक वेल रेपुटेटेड वेबसाइट का होगा, सो आप इस पर ट्रस्ट कर सकते हो। And according to this website average cost of one GB of mobile data in India is zero point one seven dollar. अगर हम इसे इंडियन रुपीज में कन्वर्ट करें तो होता है 14.05 रुपीज। एंड इसे अगर हम कंपेयर करें और कंट्रीज से तो India में आपको one of the cheapest internet देखने को मिल रहा है करंटली। अगर आप और कंट्रीज में देखोगे लाइक यूके में आप 0.79 डॉलर्स दे रहे हो, एंड अगर आप यूएस में देखो तो यूएस में आप 5.62 डॉलर पे कर रहे हो पर जीबी डेटा के लिए। तो गाइज यहाँ पे हमें थोड़ी सी क्लैरिटी मिलती है कि जो India में हम डाटा का कॉस्ट पे कर रहे हैं वो इतना भी ज़्यादा नहीं है अगर हम कंपेयर करें उसे और कंट्रीज से, तो हमें ठीक ठाक प्राइस देखने को मिल जा रहा है, ठीक ठाक से भी कम देखने को मिल रहा है। सो पहला पॉइंट तो मेरा यहाँ पे क्लियर होता है। अब अगर हम कंपेयर करें, भाई नहीं ये स्टैट गलत हो सकते हैं कि India में हम बहुत ज़्यादा पैसा पे कर रहे हैं मोबाइल डेटा के लिए। सो यहाँ पे हम Airtel एंड jio दोनों के जो मोस्ट पॉपुलर प्लान्स हैं टू जी बी पर डे वाले, उसे हम कंपेयर करेंगे एंड देखेंगे कि एक्चुअल में हम पर जीबी डाटा के लिए उन प्लान्स में कितना दे रहे हैं। सो अगेन मेरे नोट्स यहाँ पे रेडी हैं, So you can like this video अगर आपको ये एफर्ट्स अच्छे लगते हैं मेरे, कि मैं पूरे नोट्स बनाकर आपको यहाँ पे समझाता हूँ चीज़ें। तो अगर हम यहाँ पे jio का प्लान देखें जो 28 दिनों का है, इनका जो बेस्ट सेलर प्लान है, मतलब जो मोस्टली लोग करवाते हैं, वो है इनका टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ का 28 दिनों का प्लान है। इस प्लान में आपको दो G B data per day देखने को मिलता है। अगर हम यहाँ पे पर जीबी के हिसाब से कॉस्ट को कैलकुलेट करें तो आपको 5.33 रुपीज़ पे करने पड़ रहे हैं पर जीबी के लिए। एंड अगर हम यहाँ पे सेम प्लान Airtel में देखें, Airtel में मुझे 28 दिनों का कोई प्लान देखने को नहीं मिला टू जीबी पर डे। यहाँ पे इनका मंथली प्लान था, तो मंथली प्लान 30 दिनों का होता है एंड 30 दिनों के लिए ये आपसे ले रहे हैं तीन सौ उन्नीस रुपये एंड ये आपको डाटा दे रहे हैं अगेन दो G B per day. So again हम यहाँ पे कैलकुलेट करें, अगर आप पर जीबी डेटा निकालोगे इस प्लान का तो यहाँ पे आपको पड़ रहा है five point three one rupees पर जीबी, जो कि अप्रोक्सीमेटली इक्वल है जितना हमने jio में निकाला था। एंड अगर हम इसे डॉलर्स में देखें तो डॉलर में ये प्राइस आ रहा है zero point zero six four U S D and हमने स्टैट में देखा था ये था zero point one seven. So stat से भी ज़्यादा कम पे कर रहे हैं इंडिया में हम वन जी बी मोबाइल डाटा के लिए। सो, इस एनालिसिस से भी सेम रिजल्ट आता है कि हम कोई इतना ज़्यादा अमाउंट पे नहीं कर रहे हैं telecom कंपनीज को for one G B of mobile data. अब यहाँ पे हमने दो ही कंपनीज को कंसिडर किया है, Airtel एंड jio, क्योंकि मोस्टली इंडिया में लोग इसी का सिम यूज़ कर रहे हैं आजकल। एंड इनके हमने सबसे मोस्ट पॉपुलर प्लान देखे हैं। अगर हम हर प्लान को देखने लगे तो वहाँ पर वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी एंड उसका कोई मतलब ही नहीं बैठता, क्योंकि हमें यहाँ पे एवरेज प्राइस चाहिए जो ज़्यादातर इंडियन पे करता है। तो ज़्यादातर इंडियन यही रिचार्ज करवाते हैं एंड आपको यहाँ पे प्राइस दिख चुका है कि कितना वो पे कर रहे हैं फॉर वन जी बी। अभी वेट, हम कंक्लूजन में अभी भी जंप नहीं करेंगे, हम थोड़ा इस डिस्कशन को और थोड़ा डीप ले जाएंगे एंड वहाँ पर देखेंगे कि चीज़ें कैसे काम कर रही हैं। सो, अगर यहाँ पे telecom कंपनीज हमें लूट रही हैं तो telecom कंपनीज की यहाँ पे कंडीशन काफ़ी ज़्यादा अच्छी होनी चाहिए थी, क्योंकि जो बंदा लूटता है वो ऑब्वियसली फ़ायदे में होगा। सो, अगर हम सबसे पहले यहाँ पे देखें कि jio से पहले कितनी telecom कंपनीज इंडिया में एंड jio के बाद कितनी telecom कंपनीज हैं। सो jio से आने से पहले यहाँ पे वोडाफोन था, आइडिया अलग था, एयरसेल था, टाटा डोकोमो था, टेलीनॉर था, एम टी एस था, रिलायंस कम्युनिकेशन था, बी एस एन एल था, Airtel था। एंड jio के आने के बाद चार कंपनीज बची हैं, सबको नाम पता है, Jio, Airtel, B S N L and Vodafone Idea. अब इसमें से दो कंपनीज के इतने बुरे हाल चल रहे हैं कि वो लॉस पे लॉस खा रही है, जो कि है Vodafone Idea and B S N L. And सच में अगर ये telecom कंपनीज हमें लूट रही होती तो आपको मार्केट में और भी telecom कंपनीज देखने को मिलती, क्योंकि अगर ये लूटती तो ये एक प्रॉफिटेबल बिजनेस होता, तो और कंपनीज भी यहाँ पर एंटर होती, बट हमें यहाँ पे एंटर होती नहीं दिख रही हैं। यहाँ पे हमें कंपनीज छोड़ती हुई दिख रही हैं इस बिजनेस को। उसके पीछे एक सिंपल सा रीज़न है, क्योंकि यहाँ पे कॉम्पिटिशन इतना ज़्यादा कर दिया है jio ने, इतना ज़्यादा इंटरनेट को सस्ता कर दिया है कि जो नॉर्मल प्लेयर्स थे जिनके पास अच्छी इन्वेस्टमेंट नहीं थी कि वो लॉस को झेल सके, वो यहाँ से कंपटीशन से बाहर हो चुके हैं। एंड जो एग्जिस्टिंग प्लेयर भी हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा कर्जे में डूबे हुए हैं, फॉर एग्जाम्पल वोडाफोन आइडिया, उस पर कर्जा है 21,176 बिलियन रुपीस का। And Vodafone Idea is also struggling with investors, उन्हें इन्वेस्टर नहीं मिल रहे हैं क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा लॉस में है, तो लॉस मेकिंग कंपनी में कोई क्यों ही इन्वेस्ट करेगा। एंड इस वजह से वो इंडिया में 5G लाने के लिए भी स्ट्रगल कर रहे हैं। सो अगर ये कंपनी हमें इतना ही लूट रही होती तो ये एक अच्छी कंडीशन में होती। एंड Airtel के सीईओ ने भी बहुत बार ये बात बोली है कि इंडिया के जो कस्टमर्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा कम पैसे पे कर रहे हैं जितना वो डाटा यूज़ कर रहे हैं। एंड कंपनीज को अगर सस्टेन करना है इस मार्केट में तो इस प्राइस को इंक्रीज करना पड़ेगा, वरना आपको ये कंपनीज डूबती हुई दिखाई देंगी। इसीलिए Airtel ने कुछ टाइम पहले प्राइस हाइक किया था एंड वो फिर से प्राइस हाइक करने वाला है 2023 में भी। बट I know आपके दिमाग में एक क्वेश्चन आ रहा होगा, जो मैंने लॉस बताया वो मैंने बस वोडाफोन आइडिया का बताया, बट यहाँ पे jio एंड Airtel तो काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट में है, उनके नंबर्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे दिख रहे हैं हमें। अब इस चीज़ को भी यहाँ पे डिस्कस करते हैं। I agree कि jio यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट में है, बट वो हमें लूट नहीं रहा है। Let me explain कैसे मैं ये बोल सकता हूँ। अगर jio के जो प्लान्स है वो और कंपनी से काफ़ी ज़्यादा हाई होते और फिर वो प्रॉफिट जनरेट कर रहा होता तब मैं बोलता भाई jio लूट रहा है। बट jio के प्लान्स, Airtel के प्लान्स, वोडाफोन आइडिया के प्लान्स सबके सेम है एंड सबका जो प्रॉफिट है वो डिफरेंट है, कोई लॉस में है कोई प्रॉफिट में है। तो यहाँ पर इसका मतलब ये नहीं कि jio लूट रहा है, jio की मार्केटिंग अच्छी है, jio के पास नंबर्स हैं, इसलिए jio कम प्रॉफिट मार्जिन में भी काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट कमा रहा है। तो उसने यहाँ पे पहले एक अच्छा खासा आपको फ्री नेट बांटा, अब उसका वो फ़ायदा यहाँ पे ले रहा है। So hope you are getting my point. Airtel and Jio obviously profit में है, बट वो प्रॉफिट में इसलिए नहीं है कि आप सब ओवर चार्ज कर रहे हैं। उनके प्लान्स के प्राइस सेम है जितने आपका वोडाफोन आइडिया के हैं एंड बी एस एन से थोड़े महंगे हैं मैं मानता हूँ, बट इतने भी कोई महंगे नहीं हैं। वो आपको अच्छी सर्विस भी प्रोवाइड कर रहे हैं, वो आपको फोर जी प्रोवाइड कर रहे हैं एंड वो आपको फाइव जी भी प्रोवाइड कर रहे हैं। एंड अगर हम यहाँ पे फाइव जी की बात कर ही रहे हैं तो यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे मैं डिस्कस करना चाहता हूँ कि वो दोनों कंपनीज आपको यहाँ पे फ्री फाइव जी भी बांट रही है, उस बात को भी आप कंसिडर करके चलना। अगर आप वर्ल्ड लेवल पे देखोगे यहाँ पे मुझे नहीं लगता और किसी कंट्री में यहाँ पे फ्री नेट बढ़ रहा है जैसे इंडिया में बढ़ता है। जब फोर जी आया था तभी बटा यहाँ पे, और जब फाइव जी आया तभी भी बटा। And after this discussion I can imagine the comments Jio का दल्ला इन दिस वीडियो. <laughs> बाकी जो समझदार लोग हैं वो समझ गए होंगे मेरा पॉइंट ऑफ व्यू, मैं क्या समझाना चाहता था। सो गाइस, इस पूरे डिस्कशन में सबसे बड़ा ड्रॉबैक पता है क्या है? जब हमने Stats देखे तो हमने पूरे वर्ल्ड के स्टैट देखे और फिर इंडिया के स्टैट देखे, फिर हमने इंडिया का एक्सपीरियंस देखा कि कैसा है। बट यहाँ पे अभी तक हमने वर्ल्ड का एक्सपीरियंस नहीं देखा, वर्ल्ड का हमने स्टैट तो देख लिया। सो यहाँ पे अपना एक्सपीरियंस बताना है, यहाँ पे सौरभ आ रहा है। So over to you Saurabh.
Hello guys, so आप में से कुछ लोग मुझे जानते होंगे, बट जो मुझे नहीं जानते, मेरा नाम है सौरभ चौहान और मैंने achint के साथ जुलाई 2020 में Takniki Samaan स्टार्ट करा था। अब फ़िलहाल मैं यहाँ पे यूके में हूँ। लास्ट ईयर मैंने Takniki Samaan छोड़ दिया है, बट achint के दिमाग में एक वीडियो का आइडिया आया और उसने मेरी हेल्प मांगी, तो मैंने सोचा Why not? तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि यहाँ पे जहाँ मैं रह रहा हूँ यूके में, यहाँ पे डेटा प्लान्स का क्या सीन है। चाहे पे इंडिया हो चाहे यूके हो, जब हम प्लान्स की बात करते हैं यहाँ पे तो हम अब कॉलिंग को इतना इंक्लूड नहीं करते क्योंकि अब हर जगह यहाँ पे अनलिमिटेड कॉलिंग आपको देखने को मिलती है। एसएमएस की भी हम बात नहीं करते क्योंकि लोग यहाँ पे व्हाट्सएप, आई मैसेजेस वगैरह यूज़ करते हैं। तो मेन जो बात आती है वो आती है मोबाइल डेटा की, क्योंकि उसी से हमारा यहाँ पे जो पूरा फ़ोन है वो यहाँ पे अब चलता है। जितनी आजकल यहाँ पे लाइफ हमारी एक्टिव हो चुकी है ऑनलाइन, उसके लिए हमें बहुत सारा डेटा चाहिए। अब अगर आप यहाँ पे इंडिया में देखो तो आपको यहाँ पे डेली का एक जी बी, दो जी बी, तीन जी बी तक मिलता है, जैसे भी आप प्लान कराते हो। बट यूके में ऐसा सिस्टम नहीं है। यहाँ पे आपको जैसे इंडिया में पहले jio के आने से पहले देखने को मिलता था कि आपको महीने का यहाँ पे पाँच जी बी, दस जी बी, पंद्रह जी बी ऐसा प्लान देखने को यहाँ पे मिलता है। और यहाँ पे जो प्लान्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा वेरी करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे जो भी telecom कंपनीज हैं, तो यहाँ पे यूके में भी कुल चार telecom कंपनीज है। जैसे अपने इंडिया में चार है वैसे यहाँ पर है, जिसका नाम है ओ टू, थ्री, वोडाफोन और ई। अब यहाँ पे यही चार कंपनीज़ के जो नेटवर्क्स हैं वो यहाँ पे फैले गए हैं। अब यहाँ पे इन चार कंपनी के अलावा यहाँ पे और भी बहुत सारी कंपनीज़ हैं जो अपना यहाँ पे प्लान्स वगैरह प्रोवाइड करती हैं। और ये जो चार कंपनी है यहाँ पे पीकी बैक करते हैं। तो बेसिकली ये अपने जो नेटवर्क रन करते हैं वो जो यहाँ पे जो चार मेन कंपनी मैंने आपको पहले बताई थी उन्हीं के ऊपर यहाँ पे रन करते हैं। डिफरेंट डिफरेंट जो छोटे ब्रांड्स हैं उनका यहाँ पे पार्टनरशिप होती है इन बड़े ब्रांड्स के साथ कि हम आपका नेटवर्क यूज़ करेंगे। बहुत सारे यहाँ पे जो छोटी कंपनीज हैं वो एक्चुअली यहाँ पे जो बड़ी कंपनी है उन्होंने ही अपनी एक तरीके से सब ब्रांड निकाला है और ये प्लान आपको यूजुअली सस्ते पड़ते हैं। अब मैं आपको आपको बताऊंगा यहाँ पे कैसे चीज़ें काम करती हैं। तो यहाँ पे तीन तरीके से चीज़ें काम करती है। सबसे पहला तो हो गया यहाँ पे लोग जो फ़ोन अपना खरीदते हैं, जैसे आप आईफोन खरीद रहे हो, सैमसंग खरीद रहे हो, यहाँ पे जो ये चार बड़े ब्रांड्स हैं ये फ़ोन बेचते हैं अपने स्टोर्स में। यहाँ पे इनके फिजिकल स्टोर्स होते हैं मॉल्स में, स्ट्रीट्स में, तो आप वहाँ पे जा सकते हो। वहाँ पे लोग यहाँ पे फ़ोन खरीदते हैं तो डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्पल है। फॉर एग्जाम्पल आप फिफ्टी पाउंड अपफ्रंट दो, फिर आपके यहाँ पे थर्टी सिक्स महीने का, ट्वेंटी फोर मंथ्स का यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट होगा। आपको वही सिम यूज़ करना पड़ेगा जहाँ से आपने ये खरीदा है। तो अगर आपने ओ टू से खरीदा है तो आपको यहाँ पे ओ टू का ही सिम यूज़ करना पड़ेगा अपने आईफोन के साथ। एटलीस्ट यहाँ पे ट्वेंटी फोर मंथ्स या थर्टी सिक्स मंथ्स जो भी आपने यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट लिया है उसके हिसाब से। और वो प्लान्स आपको यहाँ पे एक तरीके से आपका फ़ोन की भी ई एम आई होगी और आपके यहाँ पे प्लान्स की भी ई एम आई होगी। तो इस तरीके से यहाँ पे लोग मेजॉरिटी ऑफ द जो ब्रिटिश पीपल हैं वो यहाँ पे लेते हैं। बात करें यहाँ पे जो दूसरा तरीका है वो है यहाँ पे आपका फ़ोन अपना है, आपने अपना फ़ोन खरीद रखा है, बट आपका जो यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट है वो आपने यहाँ पे ट्वेल्व मंथ्स ट्वेंटी फोर मंथ्स का ले रखा है। Now obviously जब आप यहाँ पे ऐसे आप चीज़ें लेते हो, अगर आप ट्वेंटी फोर मंथ्स का यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट ले रहे हो तो जो आपको जो डेटा प्लान है वो यहाँ पे सस्ता पड़ेगा। आपको यहाँ पे थर्टी फोर्टी पाउंड तक में ज़्यादा से ज़्यादा आपको यहाँ पे अनलिमिटेड डेटा देखने को मिलेगा। बट अगेन आपका वहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट बंदा है और जब तक आपका कॉन्ट्रैक्ट है आप तब तक यहाँ पे जो कंपनी है उसको यहाँ पे नहीं छोड़ सकते। अगर आप यहाँ पे सिम ओनली प्लान देते हो तो आपको बहुत ज़्यादा महंगे पड़ते हैं। आपको यहाँ पे दो तीन जी बी आपको यहाँ पे सत्रह अठारह पाउंड का पड़ता है। अब पाउंड में अगर बात ना करें, रुपए में बात करें तो सिंपल सा एक, एक वो रहता है कैलकुलेशन कि आप उसे हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो, पाउंड ऊपर नीचे चलता रहता है, बट एक एवरेज रफ लेने के लिए हंड्रेड ईजी भी रहता है। तो यहाँ पे आपका सत्रह सौ अठारह सौ में आपको यहाँ पे दो से तीन जी बी डेटा मिलता है। अभी आपको अगर बहुत ज़्यादा लग रहा है कि भाई सत्रह सौ में आपको दो तीन जी बी डेटा मिल रहा है तो ज़्यादा सरप्राइज मत हो, क्योंकि इंडिया में भी jio के आने से पहले ऐसी कुछ रेट थे आपको यहाँ पे पाँच दस जी बी भी हज़ार डेढ़ हज़ार रुपये तक का पड़ता था। jio के आने के बाद इंडिया में one of the cheapest internet यहाँ पे आपको मिलता है। और अगर आप यहाँ पे बाहर देखो, चाहे यूके हो गया, चाहे यूएस हो गया, यहाँ पे जो ये ब्रांड्स हैं ये काफ़ी ज़्यादा पैसा लेते हैं इन सब चीज़ों का। और इन दी एंड यहाँ पे जो हमारा इंटरनेट इंडिया में काम करता है, बहुत ज़्यादा रिलायबल रहते हैं मोबाइल डेटा पे। यहाँ पे यूके में मैं इतना मोबाइल डेटा पे रिलायबल नहीं रहता। यहाँ पे जो मैं यूज़ करता हूँ, मैं यहाँ पे लेबारा यूज़ करता हूँ, जो कि यहाँ पे वोडाफोन के नेटवर्क पे रन करता है। उनके अगर आप वेबसाइट पे जाओगे तो आप देखोगे कि आपको यहाँ पे पाँच पाउंड में पाँच जी बी मिलता है, आपको यहाँ पे पंद्रह जी बी मिलता है दस पाउंड में। ऐसे ऐसे यहाँ पे इनके डिफरेंट प्लान्स हैं। यहाँ पे आपकी स्क्रीन के सामने एक स्क्रीनशॉट आएगा और आप देख सकते हो आज है यहाँ पे ट्वेंटी एट अगस्त और यहाँ पे मैंने कुल बारह जी बी डेटा यूज़ करा है पंद्रह में से। अब इसका सिंपल सा रीज़न है कि यहाँ पे आपको हर जगह वाईफाई देखने को मिलता है, चाहे आपका अकोमोडेशन हो गया, आपका यहाँ पे मॉल्स हो गया, आपकी शॉप्स होगी, हर किसी का अपने यहाँ पे फ्री वाईफाई है, जो कि काफ़ी अच्छा भी है। काफ़ी सारे कस्टमर रहते हैं, काफ़ी सारे यहाँ पे फ्री वाईफाई से कनेक्टेड रहते हैं, बट वाईफाई आपको यहाँ पे तब भी ठीक ठाक देखने को मिलता है। आपके मैसेजेस वगैरह आराम से चल जाते हैं, आप रील्स वगैरह आराम से देख सकते हो, वीडियोज़ वगैरह आराम से देख सकते हो। तो आपकी जो बेसिक चीज़ें होती है, बेसिक ब्राउजिंग होती है, आप आराम से कर सकते हो यहाँ पे किसी भी पब्लिक नेटवर्क पे। तो यहाँ पे इसलिए जो मोबाइल डेटा है वो बहुत ज़्यादा कम यूज़ होता है और इसलिए यहाँ पे कम से कम मतलब मोबाइल डेटा में आपका काम चल जाता है। अगर आप ये सेम चीज़ इंडिया में देखो तो I don't think कि आपका पाँच या दस जी बी में पूरा महीना चलेगा, अनलेस आपके घर पे यहाँ पे फाइबर हो। यही यहाँ पे इंटरनेट का सीन है। अगेन मैं कहूँगा इंडिया में one of the cheapest internet है। तो बस मेरा पार्ट यहाँ पे इतना ही था। मैं आपको वापस सौंपता हूँ achint को, और आप लोगों से मिलकर अच्छा लगा। Good bye, take care.
So thank you Saurabh for sharing your experience. So hopefully guys आपको इस वीडियो से इन्फॉर्मेशन मिली होगी एंड अब आप देख पा रहे होंगे कि जो telecom कंपनीज हैं हमें लूट नहीं रही हैं, वो खुद ही इतने बुरे हाल में है कि उन्हें सर्वाइव करना मुश्किल हो गया है इस कॉम्पिटिटिव मार्केट में। एंड अगर आपके पास कोई भी काउंटर आर्ग्यूमेंट है जो भी मैंने यहाँ पे डिस्कस किया है, या उसके अलावा भी आपके पास कोई पॉइंट है जिससे आप प्रूव कर सकते हो कि यस ये कंपनीज हमें लूट रही हैं, सो कमेंट सेक्शन ओपन है, आप अपना ओपिनियन दो, लंबे लंबे कमेंट लिखो, मैं सारे कमेंट पढ़ूंगा, सारे कमेंट्स का रिप्लाई करूंगा। एंड मैं इसके ऊपर एक और वीडियो बनाऊंगा अगर आप मुझे कन्विंस कर पाए कि इंडिया में ये कंपनीज लूट रही हैं, सो मैं ज़रूर एक और वीडियो यहाँ पे ज़रूर बनाऊंगा एंड उसमें मैं सॉरी बोलूँगा कि मैंने आपको गलत इन्फॉर्मेशन दी। अगर आप ऐसा कर सकते हो तो you can try. Now अगर वीडियो अच्छी लगी तो सब्सक्राइब कर सकते हो एंड वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक भी कर सकते हो। Now see you in the next video. जय हिंद।